हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दीप और आज की इस वीडियो में मैं आपको mi Note 10 के बारे में बताऊंगा। जी हाँ, Mi Note 10, Redmi Note 10 नहीं, Mi Note 10 के बारे में बताऊंगा। तो इस वीडियो में मैं आपको Mi Note 10 का पूरा स्पेसिफिकेशन, इसका प्राइस क्या ये फ़ोन लेना चाहिए यानी इस प्राइस में कैसा है ये फ़ोन पूरा बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, हमारे चैनल deep techie को सब्सक्राइब कर लेना और ये वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर लीजिए। तो इस फ़ोन के डिस्प्ले के बारे में बात करें तो इस फ़ोन में आपको 6.47 इंच का एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। एमोलेड डिस्प्ले और सुपर एमोलेड डिस्प्ले में बहुत अंतर होता है। एमोलेड डिस्प्ले डिस्प्ले तो ठीक रहता है, लेकिन इसके जो टच रहता है उसमें आपको फ़र्क देखने को मिलेगा। और ये जो फ़ोन है इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इसके कैमरे के बारे में, तो इस फ़ोन में आपको पीछे में पांच camera देखने को मिलेगा, आगे में फ्रंट तो देखने को मिलेगा, पीछे में ही पांच camera देखने को मिलेगा। वैसे कुछ काम के नहीं रहता है, पांच camera है, ऐसा नहीं कि पांच camera तो बहुत अच्छा फ़ोटो देखने को मिलेगा। तो इस फ़ोन का जो मेन camera है वो है 108 मेगापिक्सल का। अब देखा जाए तो 108 मेगापिक्सल दिन में तो बहुत ही अच्छा फ़ोटो ला कर देगा, लेकिन रात को उतना ही बेकार फ़ोटो ला कर देगा आपको। 20 मेगापिक्सल का एक टेलीफोटो लेंस है जिसमें आपको टू एक्स ऑप्टिकल जूम देखने को मिलेगा। बारह बारह मेगापिक्सल का एक मेन लेंस है जिसमें आपको फाइव एक्स ऑप्टिकल जूम देखने को मिलेगा और डिजिटल जूम फिफ्टी एक्स तक जाएगा। दो मेगापिक्सल का एक माइक्रो लेंस है, आठ मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड लेंस है। अगर आपको फ़ोटो नहीं खींचना है, आपको सिर्फ दिखाना है कि मेरे पास पाँच कैमरे वाला फ़ोन है, तो आप इस फ़ोन को ले सकते हो। अब बात करते हैं इसके सेल्फी के बारे में, तो इस फ़ोन के सेल्फी में आपको 32 मेगापिक्सल का एक सेल्फी camera देखने को मिलेगा, जिससे आप H D R photo ten eighty में फ़ोटो रिकॉर्ड कर सकते हो। तो इस फ़ोन में आपको पाँच हज़ार दो सौ बीस एम एच का बैटरी देखने को मिलेगा, जिसके साथ आपको 30 वाट का चार्जर भी देखने को मिलेगा। और ये जो फ़ोन है ये 30 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। लेकिन भाई पाँच हज़ार दो सौ बीस एम एच का ही क्यों दिया, हमसे तो दस हज़ार एम एच का भी देगा तो भी वो एक दिन ही चलेगा, शाम को चार्ज में लगाना पड़ेगा। अब बात करते हैं इसके बेसिक फीचर के बारे में, तो इस फ़ोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगा, एन एफ सी देखने को मिलेगा और जो एम आई के छोटे मोटे जितने भी सेंसर आते हैं वो सब देखने को मिलेगा। लेकिन इसमें आपको नेविक का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। नेविक मतलब जो इंडिया का जी पी एस सिस्टम है ना, वो आपको इस फ़ोन में देखने को नहीं मिलेगा। इस फ़ोन का जो बॉडी है वो एल्यूमिनियम का बना है और इस फ़ोन का जो पीछे है वो ग्लास का बना है, जिसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव का सपोर्ट देखने को मिलेगा। आगे में भी आपको वही ग्लास देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इसके हार्डवेयर के बारे में, तो इस फ़ोन में आपको स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी जी प्रोसेसर देखने को मिलेगा। तो प्रोसेसर जो है गेम के लिए तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन इसमें आपको नेविक का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। बात करते हैं इसके ओएस के बारे में, तो इस फ़ोन में आपको एंड्रॉयड टेन देखने को मिलेगा और इसका जो एम आई यू आई ट्वेल्व है वो भी देखने को मिलेगा। लेकिन कंपनी ने लॉन्च इवेंट में बताया कि इसमें आपको ऐड देखने को नहीं मिलेगा। क्या पता यार, हो सकता है एम आई एड ना दिखाए, लेकिन बहुत ही गंदे ऐड दिखाते हैं यार। मैंने देखा है, मेरे पास भी है एक रेडमी नोट फाइव प्रो फूट गया है, लेकिन इसमें बहुत गंदे ऐड आते हैं, घर के सामने मोबाइल को चलाने का मन भी नहीं करता। तो बस स्पेसिफिकेशन में तो बस इतना ही, लेकिन अब बात करते हैं इसके प्राइसिंग के बारे में। तो ये जो फ़ोन है आपको इंडिया में तिरालीस हज़ार में देखने को मिलेगा।
भाई इससे अच्छा आप Realme 6 Pro ले ले, इसमें आपको स्नैपड्रैगन 720G processor देखने को मिलेगा, नेविक का सपोर्ट देखने को मिलेगा, इससे तो बेटर ही रहेगा प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो। भाई तिरालीस हज़ार तो भाई देखा जाए तो प्राइस बहुत ही ज़्यादा है। ऐसा इसलिए क्योंकि एम mi Note 10 और Note 10 Pro जो है वो चाइना में लॉन्च होता है और चाइना में ही बनाया गया था, क्योंकि इसे बनाने का जो टेक्नोलॉजी है अभी इंडिया में नहीं है, मतलब एम आई इंडिया के पास नहीं है अभी। तो देखा जाए तो वहाँ से इंपोर्ट किया गया है इसलिए प्राइस ज़्यादा है। लेकिन इससे अच्छा आप Realme 6 Pro 6 है या फिर Realme X2 Pro ये सब ले सकते हो, बहुत ही अच्छा फ़ोन रहेगा। X50 या वन प्लस भी ले सकते हो, बहुत ही अच्छा फ़ोन रहेगा। एम mi Note 10 यार वैसे भी एम आई बहुत बेकार लगता है मुझे, एम आई हेटर हूँ मैं। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो गाइस ये जो फ़ोन है बिल्कुल भी मत लेना, मैं लेने के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा। इससे अच्छा आप रियलमी का ले सकते हो, एम mi Note 9 भी ले सकते हो, रेडमी नोट 9 भी ले सकते हो, लेकिन ये फ़ोन नहीं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। हमारे चैनल deep techie को सब्सक्राइब कर लेना और ये वीडियो लाइक ज़रूर करना।